कि जब आपको पहली बार लड़के वाले देखने आए और शगुन लगाने आए तो आप कैसा मेकअप करें। तो उस मेकअप को ही मैंने थोड़ा सा और ज़्यादा इन्हेंस किया है और और ज़्यादा ब्राइट किया है। अगर आपको झटपट से आपका सिंपल मेकअप हो और उसे आपको थोड़ा सा ब्राइट करना हो, आपने कहीं शादी पे जाना हो, आप सिंपल से पहले मॉर्निंग, बहुत सारे ऐसे फंक्शन होते हैं जो हम जैसे सुबह मॉर्निंग में पूजा होती है या पाठ होता है तो हम वहाँ पे सिंपल मेकअप रखते हैं। तो और शाम को आपने थोड़ा सा झटपट से रेडी होना होता है अच्छे तरीके वाला। तो आप सिंपल मेकअप से एक अच्छा और बढ़िया मेकअप कैसे क्रिएट कर सकते हैं मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये मेरे पहले वाला makeup look है जो मैंने पिछली मेरी लास्ट वीडियो है, जिन जिन्होंने नहीं देखी तो आप प्लीज़ जाके उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो इस makeup look, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल और सोबर मेकअप था। तो जो फेस मेकअप है वो मैं बिल्कुल वैसे ही रखूँगी, फाउंडेशन वगैरह यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि मैंने ऑलरेडी फाउंडेशन वगैरह लगाया हुआ था। तो फाउंडेशन की मुझे कोई नेसेसिटी फील नहीं हो रही थी। अगर आपको लगे कि आपका फेस में स्कार्स वगैरह दिख रहे हैं, आपको ज़रूरत है तो आप उसे लगा सकते हैं, ठीक है। तो आईब्रो वगैरह मैंने बिल्कुल लाइट रखे थे पिछले मेकअप में, तो फिर मैंने अपने सबसे पहले अपने आईब्रो को डार्क किया क्योंकि मैं आईज़ को थोड़ा सा डार्क करने वाली थी, आई मेकअप करने वाली थी इसलिए। और ये पिछली वीडियो के मेकअप से बिल्कुल ही अलग होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने वेट एंड वाइल्ड की किट से अपने आईब्रो को फिल किया, रीफिल किया और अच्छे तरीके से उसे डार्क किया, ठीक है। उसके बाद मैं मेकअप रेवोल्यूशन का ये पैलेट लूँगी, ये आई शेडो पैलेट में से मैं एक ग्रे कलर का कलर लूँगी आई शेडो और उसे अपनी आईज पे डिपॉजिट करूँगी। तो थोड़े से ब्रश के साथ आप इनर कॉर्नर से आउटर कॉर्नर की तरफ इसे लेके जाइए और अच्छे तरीके से अपने आईज पे डिपॉजिट कर लीजिए। मैं लिड एरिया को अपने को खाली रखूंगी क्योंकि वहां में मैंने अलग से कोई कलर और डिपॉजिट करना है। तो इस तरीके से मैं देखिए एक पीछे से डीप थोड़ा सा दबाव लगा के कर रही हूँ ताकि मुझे एक शेप मिल जाए, ठीक है। इनर कॉर्नर से आउटर कॉर्नर की तरफ आपने इसे अच्छे तरीके से लगाना है। मैंने ग्रे कलर लगाया है, आप चाहें तो इस पे आप पिंक कलर भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरे सूट में ग्रे कलर था तो मैंने ग्रे लिया है। आप अकॉर्डिंग टू अपनी आउटफिट कलर चूज कर सकते हैं, ठीक है, जो भी आपने कलर को यूज करना है। उसके बाद गाइज ये मेरे थो, थोड़ी सी ना शिमरी वाली पैलेट है, इसमें सारे शिमरी शिमरी शेड हैं। ये इतनी ज़्यादा पिगमेंटेड है लेकिन ज़्यादा टाइम तक चलने वाली नहीं है, तीन चार घंटे का काम करेगी ये। तो यहाँ ये मैं कम यूज़ करती हूँ, लेकिन फिर भी मैंने चलो सोचा इसे यूज़ कर लूँ। तो इस पैलेट में से मैंने ये पिंक कलर लिया है जो शिम, शिमर था, और इसे बस अपने आईलाइनर की तरफ से ही लगाया, जैसे हम आईलाइनर ड्रॉ करते हैं वहाँ वहाँ ही मैंने ब्रश की हेल्प से ये एप्लीकेटर सा था ना जो इसके बीच में ही था इस किट में, तो उसी से अपने एक ऐसी ड्रॉ कर लिया जैसे कि मेरा आईलाइनर शेड है, ठीक है। उसके बाद गाइज मैं यूज़ कर रही हूँ मेरी ये पैलेट जो कि है शुगर की, और इसमें से मैं कंटोर कलर लूँगी, अपना कंटोर करूँगी अपने फेस को, चिन को, क्योंकि पिछली बार वीडियो में मैंने नहीं किया था क्योंकि हम बिल्कुल ही सिंपल मेकअप लेके जा रहे थे, तो कंटोर का तो कोई मतलब ही नहीं लग रहा था मुझे उसमें, तो मैं बिल्कुल सिंपल गई हूँ उसमें। तो इसमें मैंने हल्का सा अपने चिक्स को कंटोर किया, नोज वगैरह को सबको कंट्रोल कर लिया। तो काजल मैंने उस पहली वीडियो में भी लगाया हुआ था, लेकिन इसमें मैं थोड़ा सा उसे डार्क कर रही हूँ। डार्क कर रही हूँ मैं ब्लू कलर के काजल के साथ, और ब्लू और ब्लैक का मैच होके थोड़ा सा डिफरेंट सा कलर बन जाता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है आँखों पे। और ये नायका का काजल है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया वाला काजल है, और इसे आप एज ए आईलाइनर भी यूज़ कर सकते हैं। तो काजल को लगाने के बाद मैं उसे सेट कर रही हूँ। सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड के आईब्रो किट का। इसे मैं अच्छे तरीके से अपने नीचे मतलब काजल के पास पास लगा लूँगी ताकि काजल फैले नहीं, स्मच ना हो और थोड़ा सा आई एक बोल्ड सी लुक आए और आंखें बड़ी बड़ी लगे। तो इस तरीके से मैं अपने काजल को सेट करी हूँ उसे आईब्रो पैलेट से वेट एंड वाइल्ड के। तो उसके बाद ये इनसाइट का एच डी लूज पाउडर है, इसे मैं पाउडर ब्रश की हेल्प से अपने सारे फेस को सेट कर लूँगी, इवन कर लूँगी। और इस तरीके से मैं अपना जो मेकअप है उसे थोड़ा सा और बोल्ड करने की कोशिश कर रही हूँ। और I hope कि मैंने कोशिश मेरी सही रही है, क्योंकि एक लाइट मेकअप को मतलब बिल्कुल ही कम मेकअप को आप कैसे ज़्यादा ज़्यादा में डिपॉजिट कर सकते हैं, ज़्यादा में कर सकते हैं, तो आप इस वीडियो से सीख सकते हैं। तो हाँ जी, जितना मुझे आता है <laughs> ठीक है। तो उसके बाद गाइज मैंने पर्पल की लिपस्टिक ली थी, पहले वाली मैंने लिपस्टिक को उतार दिया और उसके बाद मैंने लगाई है, ये पर्पल का शेड है, बड़ा ही खूबसूरत लग रहा था मुझे, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसी को लगाऊं और सूट भी कर रहा था इस लुक के साथ। तो ये मिनी मिनी पर्पल की है, मैं मुझे ना इसका एक्चुअली शेड नहीं पता, तो यस, तो ये वाला कलर है ये। और इसके बाद मैंने अपने इयररिंग्स डाल लिए, छोटी छोटी झुमकी, ये बहुत टाइम से मेरे पास पड़े थे, बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा पुराने हैं ये। और मेरे आउटफिट में पिंक था, मेरा दुपट्टा था वो पिंक कलर का था, तो ये पिंक के साथ जा रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इसी वेयर कर लूँ। तो यस, मैंने ये वाले वेयर कर लिए और थोड़ा सा मेरा लुक डिफरेंट हो गया।
और थोड़ा सा नहीं हुआ, बहुत सारा <laughs> मेरा लुक डिफरेंट हो गया और पहले वाले लुक से और ये वाले लुक में बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क लग रहा है। सिंपल से आप थोड़ा सा ये ये वाला लुक ना थोड़ा सा नाइट makeup look में भी आपके साथ जाएगा। डे मेकअप में थोड़ा सा आ, कम चलेगा ये, लेकिन नाइट मेकअप के लिए ये काफ़ी बहुत बढ़िया, क्योंकि आईज़ को मैंने थोड़ा सा शिमरी पिंक दिया है ना, तो वो उसके साथ चलेगा। ओके गाइस, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। सो, मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, be happy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.